जहिन साथियों तो आईए आज का वीडियो सुरू करते हैं दे बैटल आफ डाबुल यह लड़ा गया था दिसंबर 29 फिप्टीन जीरो एट में तो आईए देखते हैं कि किन किन के बीच में हुआ था यह इंडियन पेननसुला का दिखा रहे हैं इधर इस्टन घाट है और इ जो बेस्टा बंगाल की तरफ बंगाल की खाड़ी है इधर अरेवियंसी है गुजरात की तरफ और इधर हिंद महासागर है नीचे तो आईए शुरू करते हैं यह जो बैटल है यह पूर्तगालियों के बीच में और जो शल्तनत थी बीजापूर की उनके बीच में लड़ा गया था 1805 में 29 दिसंबर के दिन इसमें जो पूर्तगाली थे उन लोगों ने अटेक किया जो दाबूल सिटी थी और जो दिव है वहाँ पूर्तगालियों ने 424 साल तक राज किया बैक ग्राउंड आए देखते हैं इसका दाबूल स्पेल डाबूल बाई दाबूल बाई दाबूल बाई पार्चूगीज और लेटर देखते हैं इसका जो एक्चुल मीन है ये डाबूल है एक्चुल तो डाबूल ही था लेकिन इसको डाबूल पार्चूगीज ने कहा और बाद में इंगलिस ने जो प्रेटिसर्स थे उन्होंने भी डाबूल ही कहा वाजवाए थ्रेविंग पॉर्ट सिर्टी सिचुवेटेडिड इनғं दinga किंगणम आप ब्रीसापूर और ये वीजपूर में सिचुवेटेर हैं दफी अदिल्सानी डाइनस्टी जो अदिल्साही डाइनस्टी थी उस समय वो राज कर रही थी इन्दा 15 and 16 centuries it had become an important and flourishing trading center 15 और 16 मतलब 1500 से लेकर 1600 और 16 मतलब 1600 से लेकर 1700 यह centuries में यह जो city यह flourish हुई as a trading center मतलब इसको trade का center माना जाने लगा पंद्रहवी और सुलावी सदी में the then Portuguese viceroy of its possessions in the India was Francisco de Almeida who was also the first Portuguese viceroy of India जो Francisco de Almeida जो पहला viceroy 25 की तरफ से था इंडिया का वो यहां पर मतलब आया his son Lorenzo had earlier been killed in an attack on a squadron led by him at Chal by a Gujarat Mamlak fleet क्या होता है कि यहां पर इन से पहले जो पहले Francisco de Almeida जो पूर्टगाली viceroy थे इंडिया के पहले इनके पहले इनका लड़का आता है जिसका नाम रहता है Lorenzo ओ भी मारा जाता है squadron led by him Chal by यह गुजरात mamlak field जो एक गुजरात का एक mamlak fleet होता है वहां पर वह मारा जाता है Lorenzo's squadron squadron was in route to the more famous battle of div और जो Lorenzo's squadron थी वह बहुत ही प्रसेद लड़ाई थी दीव की in which the Portuguese had a decisive victory against the combined forces of the गुजरात सल्तनत और वहां पर मतलब जो गुजरात की कंबाइन जो गुजरात की सल्तनत थी उन सबने combined होकर इनके जो Lorenzo था इसके against में लड़ाई लड़ी थी दा ममलक सल्तनत अफ इजिप्ट कैलिकर्ट जैमरीन और रिपब्लिक आप बेनिस देख सकते हैं इसमें अब बैटल अफ डाबुल वस सेट तो बी इन रिटेलियेशन तो इस अटेक अट एंड़ किलिंग आफ वाइसराइशन क्या होता है जब वह इनकी जब लोरेंजयों की डेथ हो जाते है तो इस बैटल को as a셨 रिटेट मातलब बाद में जो रिटेलियेशन होता है उसके तरह दिखाय जाता है क्योंकि जो वह शराइक असंड़ लोरेंजय उनकी जो death हो गई थी उसी की वज़े से बाद में लड़ाई होती है यह तो इस तरह की लड़ाई उन्होंने की उसमें अटेक में उन्होंने आटिलेरी का यूज किया वंबॉर्मेंट करने के लिए और पिंजर मुवमेंट शोल्जर्स के द्वारा वेपन के साथ किया दपाउच्चुगीस वर मर्सीलेस इन देर अटेक वो मतलब अटेक कर रहे थे अटेक कर रहे थे अटेक रहे उनके रास्ते में जो भी कोई जीवित आ रहा था उसको काट दे रहे इंक्लूडिंग वोमेंट चिल्रेन एंड दो ओल्ड यहां तक कि जो महिलाएं थी बच्चे थे बूड़े थे देडिड नॉट इवें इस पेर देंड और उनोंने जानवरों को भी नहीं छोड़ा आफ्टर दमेस्कर दे सेट दा होल सिटी टो फायर बर्नी अलाइव और यह जो मेस्कर होता है इसके बाद में उन्होंने पुरा सहर जला दिया और इसके उनकी जो तलवार से बच भी गया था उसके बाद में क्या हुआ जब इ जाने चली गई एक इमेज है दे लिफ दे सिटी आफ ऑन जैन्वरी फाइब फिप्टीन जीरो नाइन आफ्टर दिस दे वेंट अन टू फ्लाइट बैटल आफ दियू इन विच दे उड है वा साउंड विक्टरी इसके बाद भी वह पांच जैन्वरी पंदरा सो नो को यह से जाते हैं बैटल आफ दिव इन विच दे उड है वा साउंड विक्टरी और मतलब यहां पर उनकी जीत होती है दा अटेकिंग पॉच्टीज फ्लीट हैड नाइटीन सिप्स वेरेज बीजापूर किंग्डम ओनली हैड फोर सिप जो अटेक जो पूर्तगाली थे जो अट इन सिंस दे हैड अंडर तो थाउजन में वाइल दा इंडियन किंग्डम हैड सिक्स थाउजन सोल्डर सोल्जर्स दे पॉच्टीज मैनेज टू रिवेज दा पॉर्ट सिटी और क्या होता है कि उन लोगों के पास में 19 सिप रहती है जबकि जो किंग्डम आवीजापूर है उनके पास में सिर्फ चार ही रहती है लेकिन सोल्जर में जो पॉर्टगाली रहती है वो दो हजार रहते हैं और जो यह वीजापूर किंग्डम रहता है इसके पास में छे हजार रहते हैं और इसके बावजूद पॉर्टगाली मतलब जो सिटी है उस पे कबजा कर लेते है even though the port was not captured in this battle लेकिन इसमें क्या होता है कि जो किला होता है उसको यह लोग capture नहीं कर पाते हैं the conquerors attacked the city many times in the following decade और इस दसक में इस दसक में यह लोग बहुत बार मतलब city को attack करते हैं उसमें से लोटते हैं attack the city many times in the following decade और पूरे मतलब दसक तक decade में एक decade होता है दस साल का the last recorded attack on double by the Portuguese was in 1571 and this time double was only a shadow of its farmer self with hardly anything left to attack the last recorded attack on double by the Portuguese was in 1571 में last attack होता है और इसके बाद में कोई attack नहीं होता है तो इस तरह से यह जो battle up double था यह इंड होता है यह देखते हैं हम लोग ने क्या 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 देखा तो यह हम लोग ने battle up double जो आज ही की दिन December 29 फंद्रा सो आट में लड़ा गया था यह इसकी कुछ images हैं यह इसके battle का time और इसका जो year था background इसमें यह देखिए इसमें कैसे कैसे use हो रहा है और इसके आगे यह image और इसके जो वार में कितने लोग सामिल होए थे यह सब तो इसी के साथ यह आज कर यह अंक समापता है धन्यवाद जैहिन